जब आपने पूरी जिंदगी लाइट्स कैमरा एक्शन के बीच गुजारी हो, आपके आसपास लाखों फैंस का जमावड़ा रहा हो, वॉशरूम और बाथरूम को छोड़कर बाकी सब जगह आप अपने चहेतों के बीच घिरी रही हो, करोड़ों के एड्स मिलते रहे हो, खूब सारा पैसा अकाउंट में आ रहा हो, और फिर धीरे धीरे जब ये चकाचौंध, ये नेम फेम और पैसा आपकी जिंदगी से दूर जाने लगे तो फिर आप क्या करोगे? जी हां, ऐसे वक्त पर आपको जरूरत है दोबारा से मीडिया में छाने की। उसके लिए क्या करें? आपको कोई फिल्म में ले नहीं रहा है, मां और बुआ के रोल करने से आप बचना चाहती हैं क्योंकि अपने रहते उस फिल्म में कोई और लीड एक्ट्रेस हो तो ये दर्द का चाकू दिल के अंदर तक चुभता है। तो फिर ऐसे वक्त में इन्हें अक्सर याद आता है पर्यावरण और समाज सेवा, क्योंकि आज सोशल मीडिया के जमाने में अगर आप कंट्रोवर्सी क्रिएट करते हो तो आपको जल्दी लाइमलाइट मिलने लगती है। तो ऐसा ही कुछ आजकल पूर्व लीड अभिनेत्री Juhi Chawla का भी हाल है। उनका भी फिल्मी करियर खत्म हो चुका है और फिर जब उन्होंने देखा एक तीन फुट की लड़की ग्रेटा ने अपने कुछ मिनटों के भाषण में आंसू बहाकर पूरी दुनिया में फेमस हो गई, फिर मैं तो इससे लाख गुना खूबसूरत हूं, पढ़ी लिखी हूं, वो तो कमबख्त स्कूल भी ठीक से नहीं गई है, तो मैं ऐसा कुछ क्यों नहीं कर सकती। लेकिन फिर ख्याल आया, अरे साला मैं तो पीछे रह गई, ये सब चोचले तो मेरे बाद आई हीरोइन दिया मिर्जा पहले ही कर चुकी है। पेड़ों को काटने को लेकर उसने भी मीडिया में पब्लिसिटी स्टंट कर लिया, लेकिन जब किसी ने उस पर ध्यान नहीं दिया तो फाइनली उसने भी ग्रेटा की तरह आंसू भी बहाए, लेकिन उसके घड़ियाली आंसुओं पर भी किसी ने ध्यान नहीं दिया। तो मैं बस ऐसा क्या करूं कि लोग मुझे सीरियसली लें। ऐसा करते हैं, पहले कुछ कागजी कार्रवाई करें ताकि लोगों को लगे कि हां कुछ कर रही है, हवा में खाली बात नहीं कर रही है। तो क-, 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 किरण ने, मतलब Juhi Chawla ने एक याचिका दायर की 5G technology के खिलाफ, ये बताते हुए कि इससे पर्यावरण को बड़ा नुकसान होने वाला है। हालांकि 2.0 फिल्म 2018 में रिलीज हो चुकी थी, लेकिन पता नहीं क्यों उनकी नींद 2021 में खुली है। तो वहां से आइडिया लेकर इन्होंने पिटीशन फाइल कर दिया और पहुंच गई कोर्ट में। आजकल जो है प्रोसीडिंग्स वर्चुअल तरीके से होती है, तो मैडम को एक लिंक दे दिया गया जहां उन्हें ऑनलाइन कोर्ट की हियरिंग में शामिल होना था। अब कोर्ट में अकेले क्यों जाए, अपने समर्थकों को लेकर जाए ताकि तसल्ली रहेगी, सपोर्ट दिखेगा। तो मैडम ने अपनी तीव्र बुद्धि का इस्तेमाल करते हुए उस वर्चुअल हियरिंग के लिंक को अपने इंस्टाग्राम पर शेयर कर दिया और अपने फैंस को बुला लिया, यह सोचकर कि मेरे समर्थन में वो बोलेंगे। जबकि क-, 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 किरण ये नहीं जानती थी कि इस तरह से जो कोर्ट की प्रोसीडिंग्स होती है वो कितनी गुप्त होती है। इस लिंक का इस्तेमाल केवल वकील और याचिकाकर्ता ही कर सकते हैं, एक दो और लोगों को ज्वाइन कराया जा सकता है। लेकिन Juhi Chawla जी को लगा ये तो माता वैष्णो देवी का भंडारा है, जितने लोग आए अच्छा है।
अब उनकी भी क्या गलती, दशकों से वो जिस तरह से कोर्ट देखती आई है वहां तो ठूस ठूस के पब्लिक आया करती है। अरे भाई अपने बॉलीवुड का कोर्ट रूम, तो रियल लाइफ में भी उन्हें लगा कि ऐसे ही चलता होगा कोर्ट रूम। तो भैया इस वर्चुअल हियरिंग में आ चुके थे कई सारे लोग जो Juhi Chawla के बड़े बड़े फैंस थे। अब जैसे हर क्लास में, हर ऑफिस में, हर ग्रुप में एक आफती बच्चा होता है, तो यहां भी एक था जिसने चलते हियरिंग में Juhi Chawla के गाने को गाना शुरू कर दिया। मतलब ठीक है, वकील और जज साहब का भी एंटरटेनमेंट हो रहा था, लेकिन यार समय और माहौल ठीक नहीं था कि उन्हें गाना सुनाया जाए। घूंघट की आड़ में और लाल लाल होंठों पे गोरी किसका नाम है, तो अब जज साहब का भड़कना तो बनता भी है। बस यहीं से Juhi Chawla के सपनों पर विराम लग गया सो अलग, फजीहत होनी शुरू हो गई वो अलग। अब लाल लाल होंठों के बीच हरे हरे पर्यावरण की बात कैसे हो पाती? हियरिंग रोक दी गई और कोर्ट ने आदेश दिया कि इन्वेस्टिगेट किया जाए कि लिंक लीक कैसे हुआ। लेकिन चोर की दाढ़ी में तिनका वाली कहावत को गलत साबित करते हुए Juhi Chawla फ्लैट फेस के साथ कोर्ट का ऑर्डर सुनती रही, बिना यह दर्शाए कि असली कल्प्रिट तो वो खुद है। पूरे शहर में जिस छोरे के लिए ढिंडोरा पीटा जाना था वो छोरा तो बगल में ही था। अपने 30 साल के एक्टिंग का नमूना दिखाते हुए Juhi Chawla शांत रही, लेकिन कब तक? पता तो चलना ही था कि ये लीक हुआ कहां से। और कोर्ट ने पहले तो उन्हें कहा कि आपको इसके लिए केंद्र सरकार से बात करनी थी, आप सीधा मुंह उठाकर कोर्ट में कैसे चली आई। ऑब्वियसली जज साहब ने भी मुंह उठा के तो नहीं कहा होगा। अब मैडम चली थी दूसरी पारी की हीरोइन बनने, लेकिन अपना ही गुड़ गोबर वो खुद करा बैठी। कोर्ट ने उन पर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट भी लगा दिया। अब फिलहाल वो इधर उधर भटकते हुए अपने नेटवर्क को ठीक करने में लगी है। बाकी क्या कहें, जो दुनिया भर को बाल लंबे करने के तेल बेचती रही लेकिन खुद के पति के बाल लंबे नहीं करा पाई, तो उनसे और क्या उम्मीद की जा सकती है। जय हिंद, वंदे मातरम।